दोस्तों, मैं आशीष कुमार अपने YouTube channel bihar gk tricks में आपका स्वागत करता हूं। आज हम लोग एसपीडी के करंट अफेयर्स के अंतर्गत प्रमुख राष्ट्रीय नियुक्तियों को ट्रिक से याद करने की कोशिश करेंगे। तो यदि आप लोगों ने अब तक हमारा चैनल bihar gk tricks subscribe नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का पहला प्रश्न है, देश के पहले लोकपाल कौन बने हैं? तो इसका उत्तर है पिनाकी चंद्र घोष। इसे कैसे हम लोग ट्रिक से याद रखेंगे? तो यहाँ लिखा है लोकपाल अर्थात लोगों को पालने वाला। तो क्या होता, जो ज़्यादा लोगों को पालता है उसके पास जिम्मेवारी ज़्यादा होती और वह बात बात पर पिनक जाता है। पिनक जाना से अर्थात गुस्सा हो जाता है, जिससे आपको याद रहेगा लोकपाल क्या होता, पिनक जाता है और पिनक जाना से आपको याद रहेगा पिनाकी चंद्र घोष। अब अगला प्रश्न है, श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के अध्यक्ष कौन है? तो इसका उत्तर है नृत्य गोपाल दास। इसे कैसे याद रखेंगे? तो इसे याद रखेंगे श्री राम जी ने अपने जन्मभूमि पर जो मंदिर बन रहा है उसको बनवाने के लिए किस पर ट्रस्ट किया अर्थात विश्वास किया, तो अपने ही एक रूप गोपाल पर। ठीक है, क्यों? क्योंकि हम लोग जानते हैं गोपाल मतलब कृष्ण जी का बच्चे का रूप है और क्या होता है, बच्चे जो क्या है हमेशा सच बोलते हैं, जिससे आपको याद रहेगा श्री राम जी ने अपनी जन्मभूमि बनाने के लिए किस पर ट्रस्ट किया, तो इन्होंने गोपाल पर ट्रस्ट किया। क्यों? क्योंकि वह जो है नित्य जो है अपनी गाय लेकर के उनकी जन्मभूमि की ओर जाया करते हैं, जिससे आपको याद रहेगा श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के अध्यक्ष नित्य गोपाल दास। अब अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र में भारत का अस्थायी प्रतिनिधि किसे बनाया गया? तो इसका उत्तर है टी एस तिरुमूर्ति को। इसे कैसे याद रखेंगे? तो याद रखेंगे संयुक्त राष्ट्र मतलब पूरे राष्ट्र में, किस राष्ट्र में? तो पूरे भारत राष्ट्र में अस्थायी रूप से प्रतिनिधि कौन करता? तो अस्थायी रूप से प्रतिनिधि त्रि मतलब तीन मूर्तियां करती है। किन की तीन, कौन कौन सी मूर्तियां? तो ब्रह्मा, विष्णु, महेश की मूर्तियां। अर्थात आप संयुक्त राष्ट्र में मतलब भारत के पूरे राष्ट्र में कहीं भी जाएंगे तो तीन मूर्तियों में से किसी न किसी एक की मूर्ति आपको जरूर मिल जाएगी, चाहे वो ब्रह्मा की हो, विष्णु की हो या फिर महेश की हो। तो जिससे आपको याद रहेगा संयुक्त राष्ट्र में भारत का अस्थायी प्रतिनिधि कौन कर रहा? तो टीरू मूर्ति।
अब अगला प्रश्न है, यूनेस्को में भारत का अस्थायी प्रतिनिधि कौन है? तो इसका उत्तर है विशाल वी शर्मा। इसे कैसे याद रखेंगे? याद रखेंगे यूने उसको, यूने उसको अर्थात तुमने उसको भारत का अस्थायी प्रतिनिधि बना दिया। कैसे? तो उसके विशाल रूप को देखकर। लेकिन वह क्या होता, वो काफ़ी शर्माता है, वो यूनेस्को में जाकर कुछ नहीं बोलेगा। यह तुम्हारी सबसे बड़ी भूल है। तो इससे आपको याद रहेगा, यू ने उसको भारत का अस्थायी प्रतिनिधि बना दिया। कैसे? तो केवल उसके विशाल शरीर को देखकर, लेकिन वह काफ़ी शर्मीला है, जिससे आपको याद रहेगा यूनेस्को में भारत का अस्थायी प्रतिनिधि कौन? विशाल वी शर्मा। अब अगला प्रश्न है, बीसीसीआई चयन समिति के अध्यक्ष कौन है? तो इसका उत्तर है चेतन शर्मा। इसे कैसे याद रखेंगे? बीसीसीआई चयन और यहाँ चेतन, बीसीसीआई चयन और यहाँ चेतन छुपा है, चयन चेतन नाम मिलता जुलता है, जिससे आपको याद रहेगा बीसीसीआई चयन समिति के अध्यक्ष चेतन शर्मा। अब अगला प्रश्न है, आयुष्मान भारत योजना के सीईओ कौन है? तो इसका उत्तर है आर एस शर्मा। इसे कैसे याद रखेंगे? आयुष्मान भारत मतलब भारत को आयुष्मान मतलब आशीर्वाद दिया गया कि तुम रेस में जीत जाओ। रेस से आपको याद रहेगा आर एस। आर एस को एक बार पढ़ेंगे तो क्या नजर आएगा? रेस, जिससे आपको याद रहेगा आयुष्मान भव, आप जरूर जीते रेस में। रेस से आर एस आपको याद रहेगा, आर एस शर्मा। अब अगला प्रश्न है, सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट के अध्यक्ष कौन है? तो इसका उत्तर है नरेंद्र मोदी। इसे कैसे याद रखेंगे? तो हम लोग जानते हैं सोमनाथ मंदिर कहाँ है? तो सोमनाथ मंदिर गुजरात राज्य में है और गुजरात राज्य के हमारे प्रधानमंत्री भी हैं, तो इसे ही इसका अध्यक्ष बनाया गया है। तो इससे आपको याद रहेगा सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट के अध्यक्ष कौन? तो नरेंद्र मोदी। अब अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय डोपिंग रोधी एजेंसी के महानिदेशक कौन है? तो इसका उत्तर है सिद्धार्थ लॉन्ग जाम। इसे कैसे याद रखेंगे? तो यहाँ क्या है, रोधी मतलब रोके हुए है। राष्ट्र में डोपिंग मतलब दो पिग मतलब दो सुअर क्या है, रास्ते को रोधी मतलब रोके हुए हैं, जिसके कारण से क्या हुआ, लॉन्ग जाम मतलब लंबा जाम लग गया है, जिससे आपको याद रहेगा राष्ट्रीय डोपिंग रोधी एजेंसी के महानिदेशक कौन? तो सिद्धार्थ लॉन्ग जाम। अब अगला प्रश्न है, भारतीय महिला क्रिकेट टीम के मुख्य कोच कौन है? तो इसका उत्तर है रमेश पोवार। इसे कैसे याद रखेंगे? तो याद रखेंगे कि यहाँ महिलाओं का कोच पुरुष को बनाया गया। महिलाओं का क्रिकेट टीम का कोच किसको बनाया गया? तो पुरुष को। क्यों? क्योंकि वह पावर में था, ठीक है, जिस कारण से पुरुष होते हुए भी उसे महिला टीम का कोच बनाया गया, जिससे आपको याद रहेगा भारतीय महिला क्रिकेट टीम के मुख्य कोच कौन? तो रमेश पोवार। अगला प्रश्न है, M A M I film festival के अध्यक्ष कौन है? तो इसके अध्यक्ष हैं प्रियंका चोपड़ा जोनस। इसे कैसे याद रखेंगे? तो यहाँ लिखा है एम ए एम आई अर्थात मामी को किसकी फिल्म पसंद है? तो मामी को प्रियंका चोपड़ा की फिल्म पसंद है। किसकी फिल्म? मामी को प्रियंका चोपड़ा की फिल्म पसंद है। अब अगला प्रश्न है, मसाला बोर्ड कोची के अध्यक्ष कौन है? तो इसका उत्तर है एजी थंकप्पन। इसे कैसे याद रखेंगे? तो याद रखेंगे घर में पत्नियां अपने पति को क्या बोलती? एजी, वो कप में मसाला रखा है, आप उसे कढ़ाई में डाल दें, ठीक है। एजी कप पे सॉरी कप में मसाला रखा है, आप उसे कढ़ाई में डाल दें। इससे आपको याद रहेगा मसाला कहाँ है, तो मसाला कप में है। तो जिससे आपको याद रहेगा मसाला बोर्ड कोची के अध्यक्ष कौन? तो एजी थंकप्पन। अब अगला प्रश्न है, सहकारिता मंत्रालय के संयुक्त सचिव कौन है? तो इसका उत्तर है अभय कुमार सिंह। इसे क्या कैसे याद रखेंगे? सहकारिता मतलब वह बचपन से सहन किया है, ठीक है, वह बचपन से ही इतना सहन किया है कि अब उसे किसी का भी भय नहीं है, जिससे आपको याद रहेगा सहकारिता मंत्रालय के संयुक्त सचिव कौन? तो जिसे भय नहीं हो, अर्थात अभय कुमार सिंह। अब अगला प्रश्न है, एनएसडीएल के सीईओ कौन है? तो इसके सीईओ हैं पद्मजा चुंदरू। कौन? पद्मजा चुंदरू। तो इसे कैसे याद रखेंगे? तो इसे जब आप पढ़िएगा तो लगेगा नास दिया, ठीक है, नास देल, नास देल कब? जब आप किसी के पदम में अर्थात पैरों को चूमिएगा, या चुंदरू मतलब मतलब बुरे व्यक्ति के सेंस में, तो जब किसी के चुंदरू के पदम में अर्थात पैरों में जब आप गिर जाइएगा तो वो क्या होगा? वो आपको नास देल, जिससे आपको याद रहेगा नास देल अर्थात एनएसडीएल के सीईओ कौन? तो पद्मजा चुंदरू। अब अगला प्रश्न है, संसद टीवी के पहले सीईओ कौन है? तो इसके पहले सीईओ हैं रवि कपूर। इसे कैसे याद रखेंगे? तो हम लोग जानते हैं कि टीवी इतिहास में सबसे बड़ा परिवार का नाम कौन है? तो कपूर परिवार का। तो चाहे वो टीवी हो या फिर बड़ा पर्दा हो या फिर छोटा पर्दा हो, सब में कपूर परिवार छाया हुआ है। जैसे कि यदि आप इन ऊपर बॉलीवुड में देखोगे तो के कौन आएगा? तो उसमें आपको रणबीर कपूर, करीना कपूर, यही सब आएंगे। और जब नीचे आओगे छोटे पर्दे पर तो कौन आएगा? एकता कपूर। उनकी काफ़ी सारी सीरियल फेमस है। उसी प्रकार जैसे संसद में टीवी चलाया गया तो वह कपूर का सीरियल या फिर फिल्म देने लगा, जिससे आपको याद रहेगा रवि कपूर। अब अगला प्रश्न है, अखिल भारतीय प्रबंधन संघ के अध्यक्ष कौन है? तो इसके अध्यक्ष हैं रंगनाथन। इसे कैसे याद रखेंगे? अखिल भारतीय प्रबंधन कैसे किया? तो आप उनको जितना भी चीज का प्रबंधन करने के लिए दिया गया उन सबों को उन्होंने क्या किया? रंग दिया। रंग दिया क्यों? क्योंकि उनके नाथ अर्थात उनके स्वामी आ रहे थे, तो प्रबंधन किया, सॉरी प्रबंधन करने दिया गया, तो उन्होंने क्या किया? वो उन्होंने रंग दिया। तो जिससे आपको याद रहेगा अखिल भारतीय प्रबंधन संघ के अध्यक्ष सी के रंगनाथन। अब अगला प्रश्न है, पारादीप पोर्ट ट्रस्ट के अध्यक्ष कौन है? तो इसका उत्तर है हरनाथ।
कौन? हरनाथ। इसे कैसे याद रखेंगे? तो पारादीप पर जब आप जाइएगा तो हर जगह नाद मतलब एक गड्ढा, नाद के आकार का गड्ढा आपको जरूर दिखेगा, जिससे आपको याद रहेगा पारादीप पोर्ट ट्रस्ट के अध्यक्ष कौन? तो हरनाथ। नाद आप लोग जानते हैं, तो जो जिसमें गायों को भोजन दिया जाता है खाने के लिए, उसे ही नाद बोलते हैं, जिससे आपको याद रहेगा पारादीप पर हर जगह नाद है, क्योंकि वहाँ गड्ढे काफ़ी ज़्यादा हैं, तो वहाँ ऑटोमेटिक नाद बन गया है, जिससे आपको याद रहेगा पारादीप पोर्ट ट्रस्ट के अध्यक्ष हैं हरनाथ। अब अगला प्रश्न है, आयुध निर्देशालय के पहले महानिर्देशक कौन है? तो इसके पहले महानिर्देशक हैं ई आर शेख। इसे कैसे याद रखेंगे? तो इसे याद रखेंगे आयुध मतलब युद्ध में जाने से पहले निर्देश दिया गया कि आप लोग जरूर गोली बंदूक चलाना सीख लें। शेख से याद रहेगा सीख लें, जिससे आपको याद आ जाएगा ई आर शेख, अर्थात आयुध निर्देशालय के पहले निर्देशक कौन? तो क्या याद किए थे? युद्ध में जाने से पहले निर्देश दिया गया क्या कि आप लोग सीख लें। सीख लेने से शेख आपको याद आ जाएगा। अब अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के के सीईओ कौन है? तो इसके सीईओ हैं रितेश चौहान। इसे कैसे याद रखेंगे? तो यहाँ रितेश को हम लोग ऋतु कर लेंगे, अर्थात वर्षा ऋतु। तो प्रधानमंत्री फसल बीमा क्यों किए कि यदि जो है कितना भी ऋतु आ जाए या फिर वर्षा ऋतु नहीं आएगा तो क्या होगा? आपको कोई भी नुकसान नहीं होगा। क्यों? क्योंकि प्रधानमंत्री ने आपके फसल का बीमा कर रखा है। ऋतु से आपको याद रहेगा रितेश चौहान। अब अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय सॉरी राष्ट्रीय अनुसंधान विकास निगम के अध्यक्ष कौन है? तो इसका उत्तर है अमित रस्तोगी। अमित रस्तोगी। अब अगला प्रश्न है, एनसीबी के महानिदेशक कौन है? तो इसके महानिदेशक हैं सत्यनारायण प्रधान। इसे कैसे याद रखेंगे? तो एनसीबी को आप लोग कर लेंगे जेसीबी। आपने जानते सॉरी आप जानते होंगे जेसीबी क्या है। तो जेसीबी खुदाई करने वाला एक यंत्र है। तो क्या होगा, जब आप जेसीबी लीजिएगा तो क्या कीजिएगा, सबसे पहले घर में सत्यनारायण की पूजा करवाइएगा। क्यों? क्योंकि आपके घर में पहली बार जेसीबी खरीदी गई है, जिससे आपको याद रहेगा एनसीबी, और एनसीबी से सत्यनारायण प्रधान ऑटोमेटिक आपको याद आ जाएगा। अब अगला प्रश्न है, पीटीसी इंडिया के सीएमडी कौन है? तो इसके सीएमडी हैं राजीव कुमार मिश्रा। इसे कैसे याद रखेंगे? तो यहाँ है पीटी, पीटीसी, मैं पीटी करते हुए सभी इंडिया में सभी व्यक्ति को सी मतलब देखना चाहता हूँ। कौन कौन? तो इंडिया के सभी जीवों को मैं पीटी करते देखना चाहता हूँ, अर्थात पीटीसी, जिससे आपको याद रहेगा पीटीसी इंडिया के सीएमडी कौन? तो राजीव कुमार मिश्रा। अब अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय क्रिकेट अकादमी के प्रमुख कौन है? तो इसके प्रमुख हैं वीवीएस लक्ष्मण। कौन? वीवीएस लक्ष्मण। अगला प्रश्न है, आईसीसी पुरुष क्रिकेट समिति के अध्यक्ष कौन? तो इसके अध्यक्ष हैं सौरभ गांगुली। क्रिकेट वाला तो आप लोगों को आशा करता हूँ याद ही होगा, इसलिए मैं इसे छोड़ रहा हूँ। अब अगला प्रश्न है, केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? तो इसके अध्यक्ष हैं विवेक जौहरी। इसे कैसे याद रखेंगे? तो केंद्र को अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क यदि किसी व्यक्ति से लेना है तो क्या करना पड़ा होगा? तो उन्हें अपने विवेक से काम करना होगा, अर्थात अपने बुद्धि से काम लेना होगा कि किस प्रकार जो है लोगों से कर लिया जाए, क्योंकि अक्सर लोग क्या होते हैं यहाँ के, तो कर की चोरी करते हैं, जिससे आपको याद रहेगा विवेक जौहरी। अब अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय रक्षा कॉलेज के प्रमुख कौन है? तो राष्ट्रीय रक्षा कॉलेज के प्रमुख हैं मनोज कुमार मांगो। इसे कैसे याद रखेंगे? तो याद रखेंगे कॉलेज की अर्थात राष्ट्र के कॉलेज की रक्षा कैसे की जा सकती, तो स्टूडेंट की मांगों को जब आप पूरी कर दोगे तो राष्ट्र के कॉलेज की रक्षा हो जाएगी। ऐसे भी क्या होता, कॉलेजों में अक्सर हड़ताल हो जाए, हो जाते हैं और क्या होता, हमारी मांगे पूरी करो, जिससे आपको याद रहेगा राष्ट्रीय रक्षा कॉलेज के प्रमुख कौन, तो मनोज कुमार मांगो। अब अगला प्रश्न है, भारतीय पर्यटन विकास निगम के अध्यक्ष कौन है? तो इसके अध्यक्ष हैं संबित पात्रा। इसे कैसे याद रखेंगे? तो यहाँ पर्यटन मतलब घूमना और यहाँ पात्रा को यात्रा कर लेंगे, पर्यटन यात्रा, जिससे आपको याद रहेगा भारतीय पर्यटन विकास निगम के अध्यक्ष संबित पात्रा हैं। अब अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के अध्यक्ष कौन है? तो इसके अध्यक्ष है अलका, सॉरी, अलका उपाध्याय। ठीक है, इसे कैसे याद रखेंगे? तो राष्ट्र में राजमार्ग मतलब आप, आपके अपने किसी भी काम को करने के लिए आपको एक राजमार्ग की ज़रूरत पड़ती है। तो आपको अच्छे राजमार्ग के लिए कौन बुलाता? तो उपाध्याय, मतलब अच्छे अच्छे अध्याय को आप पढ़िए, आपको यूपीएससी बीपीएससी करने में या फिर जिस वैकेंसी को आप तैयारी करते हैं उसके लिए आपको वो राजमार्ग प्रदान करेगा। कैसे? तो आप विभिन्न विषयों के उपाध्याय मतलब अध्याय को पढ़िए, जिससे आपको याद रहेगा भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के अध्यक्ष कौन? तो अलका उपाध्याय। अब अगला प्रश्न है, फिक्की के अध्यक्ष कौन है? तो इसके अध्यक्ष हैं संजीव मेहता। फिक्की मतलब फिक्का भोजन। तो संजीव कपूर के बारे में आप लोगों ने सुना होगा कि यह जो है क्या है, कुक है। तो संजीव से याद रहेगा संजीव मेहता। फिक्का खाना कौन बनाता है? तो फिक्का खाना संजीव बनाता है। अब अगला प्रश्न है, रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष एवं सीईओ कौन है? तो इसके अध्यक्ष हैं विनय कुमार त्रिपाठी। इसे कैसे याद रखेंगे? तो हम लोगों ने कुछ दिन पहले क्या हो गया, रेलवे बोर्ड से पहले विनयपूर्वक ट्विटर पर कैंपेन चलाया था। क्यों? उनसे विनय करने के लिए कि हम लोगों का रिवाइज रिजल्ट दें। तो जिससे आपको याद रहेगा रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष एवं सीईओ कौन? तो विनय कुमार त्रिपाठी। अब अगला प्रश्न है, भारतीय तटरक्षक बल के महानिदेशक कौन है? तो इसका उत्तर है वी एस पठानिया। इसे कैसे याद रखेंगे? तो भारतीय तट रक्षक मतलब भारत के तट पर पठानिया को पानिया याद रखेंगे। तो भारतीय तट पर क्या है? तो ढेर सारा पानिया है। पानी मतलब वाटर, जिससे आपको याद रहेगा पठानिया। अब अगला प्रश्न है, चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के अध्यक्ष कौन है? तो इसके अध्यक्ष है नरवने। कौन? M sorry M M Naravane अर्थात मनोज मुकुंद नरवने। इसे कैसे याद रखेंगे? तो चीफ ऑफ स्टाफ, स्टाफ मतलब हम लोग जानते हैं स्टाफ मतलब किसी व्यक्ति को काम करने के लिए जो रखा जाता है, तो वह कहाँ से आते हैं? तो वह जो है एक नर है जो कि वन से आता है, मतलब जंगल से भी बुलाकर उन्हें काम दिया गया और अपने ऑफिस में उसे स्टाफ बनाया गया, जिससे आपको याद रहेगा चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी कहाँ से आते हैं? तो यह वन से आते हैं, जिससे आपको याद रहेगा मनोज मुकुंद नरवने। तो यह था आज के वीडियो का आखिरी प्रश्न। आशा करता हूँ आप लोगों को हमारी यह वीडियो पसंद आया हो। यदि आप लोगों को हमारी यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। तो आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।